नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों, एक बार फिर से welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Green Garden पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hibiscus यानी कि गुड़हल के पौधे के बारे में। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने अपने घर पर या फिर बगीचे में गुड़हल के एक दो पौधे तो ज़रूर लगाए होंगे। उन्हीं में से ज़्यादातर लोगों की शिकायत रहती है कि हमारे गुड़हल के पौधे पर फूल नहीं आ रहे, कलियाँ नहीं आ रही। अगर फूल आती हैं तो बहुत ही छोटे आती हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा फर्टिलाइज़र शेयर करने वाले हैं। उस फर्टिलाइज़र का यूज़ करके आप अपने गुड़हल के पौधे से कुछ इस तरीके से बड़े साइज़ के फूल ले सकते हैं और पौधे पर जो फूल हैं वो भी भर भर के आने लगेंगे। तो आप हैं Green Garden यूट्यूब पर, मैं हूं आपका दोस्त संदीप। अगर आप लोग हमारे इस चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। फ्रेंड्स, ये जो आप मेरा गुड़हल का पौधा देख पा रहे हैं, ये मैंने एक प्लास्टिक की बाल्टी में लगाया हुआ है और इस प्लास्टिक की बाल्टी में लगे हुए गुड़हल के पौधे पर ये देखिए काफ़ी ज़्यादा फूल आए हुए हैं और उस पर कलियां भी बहुत सारी आई हुई हैं। मैंने इस पौधे में पहले फर्टिलाइज़र यूज़ किया था और उसका रिज़ल्ट आपके सामने है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये फर्टिलाइज़र आपके साथ भी शेयर किया जाए, जिससे आप भी अपने गुड़हल के पौधे से कुछ इस तरीके से बड़े और ज़्यादा फूल ले सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं उस फर्टिलाइज़र के बारे में। फ्रेंड्स, मेरे हाथों में जो आप छोटे-छोटे दाने देख पा रहे हैं, ये डीएपी के दाने हैं। ये आपको कम से कम आठ या दस दाने लेने हैं, उससे ज़्यादा आपको दाने नहीं लेने हैं। उसके बाद आपको एक बॉटल लेनी है और उस बॉटल में आपको लेना है पानी। पानी आपको कम से कम आधा लीटर लेना है और उसी आधा लीटर पानी में आपको डीएपी फर्टिलाइज़र के दाने डाल देने हैं। तो चलिए जल्दी से मैं डीएपी फर्टिलाइज़र के दाने डाले देता हूँ। डालने के बाद आपको इसे जो है बोतल का ढक्कन लगा देना है। उसके बाद आपको इसे सेक कर देना है। इस तरीके से हिलाते रहना है जब तक ये डीवी डीएपी फर्टिलाइज़र के दाने पानी में अच्छे से मिक्स ना हो जाएं। तो चलिए मैं इसे अच्छे से हिलाई देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर डीएपी फर्टिलाइज़र अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए जो है डीएपी फर्टिलाइज़र मिक्स होने के बाद उसका कलर कुछ इस तरीके का हो जाएगा। अब हमारा फर्टिलाइज़र बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा वो गुड़हल का पौधा जिसमें हम इस फर्टिलाइज़र को यूज़ करने वाले हैं। इस तरीके से आपको अपने गुड़हल के पौधे में डीएपी फर्टिलाइज़र अच्छे से डाल देना है।
इस फर्टिलाइज़र का यूज़ आप अपने गुलाब के पौधों में कर सकते हैं, गुड़हल में कर सकते हैं, मोगरा में कर सकते हैं। अगर आप इस फर्टिलाइज़र का यूज़ गुड़ाई करके करें तो ये सबसे बेहतर होगा। हमारा ये वही पौधा है जिस पर हमने आपको अभी जो है काफ़ी हैवी फ्लावरिंग दिखाई हुई थी। हमने इसकी ये डिटेल में पूरी वीडियो बनाई हुई है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने गुड़हल के पौधों से काफ़ी ज़्यादा और बड़े साइज़ के फूल ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.